Chlorophyll Classes में एक बार फिर स्वागत है दोस्तों। एक बार फिर हम हाजिर हुए हैं आपका भेजा खाने के लिए। तो पहले वाली की जो क्लास थी उसमें अपन ने जो cycas Pinus और इफिड्रा है, Gymnosperm के जो जीनस है उनके बारे में, उनकी Morphology के बारे में पढ़ा था विशेषकर। तो बाह्य संरचना के बाद में अपन वापस से एक नई टॉपिक लेके आए हैं जिसके अंदर अपन एनाटॉमी पढ़ेंगे cycas Pinus और इफिड्रा की। तो इनकी आंतरिक संरचना किस तरह की होती है, इनमें क्या-क्या विशेषताएं पाई जाती है, क्या-क्या चीज़ें अलग है उनसे या सिमिलरिटी है, तो वो चीज़ें अपन इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। तो बिना देर करे हुए हम, हम स्टार्ट करते हैं आपका भेजा खाना। तो दोस्तों देखिए, साइकस और पाइनस और इफिड्रा, ये तीनों जो है Gymnosperm के प्लांट है, अपन को पता ही है। और Gymnosperm के जो ज़्यादातर प्लांट होते हैं उनके अंदर जो कैरेक्टर्स होता है वो जीरोफाइटिक कैरेक्टर होते हैं। तो अपन यहाँ पे देखेंगे इनके पहले जो स्पोरोफाइट होते हैं उसके अंदर रूट होती है, स्टेम होता है और लीव्स होते हैं। तो इसमें पहले सबसे पहले अपन किसकी बात करेंगे, रूट की बात करेंगे। देखो तो रूट की बात करेंगे, किसकी किसकी बात करेंगे रूट की, cycas Pinus और इफिड्रा, ठीक है। तो कुछ बेसिक चीज़ें ऐसी हैं जो सब में तीनों में कॉमन है, उनको अपन देखते हैं और अलग क्या है उनको भी देखेंगे। तो सबसे पहले इनको अपन एक लीनियर डायग्राम है उसके अकॉर्डिंग इसको समझते हैं, उनके अकॉर्डिंग इनको बनाते हैं। तो देखते हैं कि जैसे एक मान लो ये साइकस है, इसकी एक रूट है, ठीक है दोस्तों। तो साइकस की जो रूट होती है उसके अंदर मान लो अपन देखते हैं कि जैसे सबसे बाहर जो है वो क्या है, एपिब्लेमा, ठीक है, या एपिडर्मिस भी बोल सकते हो आप इसके अंदर, या आप बोल सकते हो इसको पीलीपेरस, पीलीफेरस लेयर, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों एपिडर्मिस के बाद में हमेशा याद रखना, हमेशा कौन सा भाग आता है, कॉर्टेक्स आता है। और उसके कॉर्टेक्स का जो एंड होता है वो हमेशा कॉर्टेक्स का एंड जो है हमेशा कहाँ होता है, एंडोडर्मिस में होता है। और उसके बाद में होता है पेरिसाइकल। और उसके बाद में दोस्तों जो है आपके इसके अंदर उपस्थित होंगे जाइलम फ्लोएम या वेस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। तो वेस्कुलर टिश्यू जो है रूट के अंदर थोड़े स्पेशल टाइप के होते हैं। स्पेशल टाइप का मतलब क्या है, तो इसमें जो, तो दोस्तों जो जाइलम फ्लोएम होते हैं, तो ये जाइलम हो गया और ये आपके फ्लोएम हो गया, जो क्या होते हैं ऐसे अल्टरनेट होते हैं। तो इसको, इसमें दो हैं तो इसको डाइआर्च बोलेंगे या दिवादी दारू, या अगर ये तीन होते हैं, जैसे मान लो ये सही यहाँ पे स्थिति होती तीन वाली, तो जैसे इस तरह से, तो इसको बोलेंगे अपन ट्राई आर्च। अगर चार होते हैं तो टेट्रा आर्च। तो जितने इसके अंदर जो है जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होंगे उसके अकॉर्डिंग इसके नाम रख दिया जाएगा, डाई आर्च, टेट्रा आर्च, ट्राई आर्च, ठीक है। तो यहाँ पे अपन देख रहे हैं कि जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट है। तो यहाँ पे देखो मैंने एक नोब इधर बनाई है इसकी, ये जो नोब है ये इस साइड में है, तो इसका मतलब ये क्या है, ये प्रोटोजाइलम है, और ये वाला इस तरह वाला हिस्सा क्या है, मेटाजाइलम है। तो यहाँ पे प्रोटोजाइलम जो जाइलम पहले बनता है, पहले बनने से मतलब क्या है, मतलब ये है कि दोस्तों जब मान लो प्लांट सीड जर्मिनेट हुआ तो प्लांट बनता है, तो प्लांट जब जर्मिनेट होने के बाद में जब प्लांट बनने लगता है शुरुआत में स्टार्टिंग में, तो उसके अंदर वेस्कुलर बंडल भी बनने लगते हैं। तो वेस्कुलर बंडल जब परिधि की तरफ बनता है, ठीक है, तो उस परिधि की तरफ बनने वाला जो जाइलम होता है उसको बोलते हैं प्रोटोजाइलम। मतलब वो पहले बन चुका, वो पहले बना था। फिर धीरे धीरे अगर उसकी मोटाई बढ़ती जाती है या वो उसमें ग्रोथ आती है थोड़ी बहुत, धीरे धीरे थोड़ी बहुत, देखो एक सेकेंडरी ग्रोथ अलग होती है, एक होती है प्राइमरी ग्रोथ। प्राइमरी ग्रोथ के अंदर भी थोड़ी बहुत तो मोटाई बढ़ती है। अपन देखते हैं कि जब एक पौधा छोटा रहता है, जैसे जैसे वो जर्मिनेट करता है तो जर्मिनेट करता है तो एकदम पतला सा उसका तना रहता है, मगर वो दो चार दिन या पाँच दस दिन या पंद्रह दिन बाद में उसका तना जो है इतना ही नहीं रहता है, थोड़ा हल्की सी मोटाई उसमें आ जाती है। उसमें सेकेंडरी ग्रोथ तो नहीं हुई मगर उसमें मोटाई तो आ गई, पहले के कंपेयर में थोड़ा वो मोटा हो गया। तो उस, उस टाइम ही भी, उस टाइम भी क्या होते हैं, जो जाइलम होते हैं, जैसे यहाँ पे पहले जब ये पौधा जर्मिनेट करा और इसमें जो तना था इसका पतला तना था, ठीक है दोस्तों। अब जैसे ही ये मान लो बीस दिन का हो गया, इसमें बीस दिन निकल गए तो तना जो है इस तरह का हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? अब हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ, इसके अंदर जो यहाँ पे ये जब जर्मिनेट हुआ था तब ये जो है इस तरह से यहाँ पे इसे जाइलम बना था, और जैसे ये थोड़ा मोटा हुआ तो जाइलम का जो साइज़ है वो इस तरह से मान लो बढ़ गया, बढ़ा। तो जब सबसे पहले जो जाइलम बना था इसके अंदर वो इस साइड में बना था, मतलब इसे इधर किनारे पे बना था, यहाँ किनारे के अंदर बना था। तो इस वजह से ये जो जाइलम है छोटा वाला, ये छोटे वाला जाइलम का मतलब क्या है, ये क्या है, ये दोस्तों जब आप अनुप्रस्थ सेक्शन काटोगे इसका तो इस तरह से आपको ये ऊपर की गोल गोल ऐसे दिखेंगे घेरे। तो ये गोल गोल घेरे क्या है, ये वेसल्स है या ट्रेकिड्स होती है, वेसल्स या ट्रेकिड्स होती है। तो अपन देखते हैं कि जो Gymnosperm के प्लांट होते हैं साइकस और पाइनस, इसके अंदर वेसल्स तो एबसेंट होती है मगर ट्रेकिड्स तो प्रेजेंट होती है ना। तो इसी तरह ये जो होते हैं घेरे, ये किसके घेरे हैं, ये ट्रेकिड्स या वेसल्स के घेरे होते हैं जो अपन को ऊपर से देखने पर दिखाई देते हैं, ठीक है। इसमें इमेज में आप देख पा रहे हैं। तो ये जो है इस तरह से पाइप जैसे होते हैं, आप समझ गए होंगे। तो ये जो है आपको अगर पहले छोटा पाइप मान लो ऐसे दिखा, बनाया हुआ दिखा, ठीक है, इस तरह से, ये इस तरह से, फिर ये बढ़ता जाता है, ये इस तरह से हो जाता है। तो इस तरह के अगर आपको दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब ये अगर अंदर की तरफ दिखाई दे रहा है तो ये बाद में बना है, मतलब ये थोड़ा मोटा होने के बाद में बना है, तो इसको बोल देंगे मेटाजाइलम।
ठीक है। और ये जो पहले बना था जब छोटा था पौधा, मतलब जब अंकुरित हुआ था उस टाइम अगर जाइलम बनता है तो उसको बोलेंगे प्रोटोजाइलम, ठीक है दोस्तों। तो यानी कि पहले बनने वाला जाइलम प्रोटोजाइलम शुरुआत में बना और फिर उसी के अंदर प्राइमरी ग्रोथ के अंदर ही अगर दूसरा और थोड़ा बड़ा होने के बाद या थोड़ा मोटाई, हल्की सी मोटाई होने के बाद में जाइलम बनता है तो उसे मेटाजाइलम बोलते हैं, ठीक है। तो एक ही जाइलम के अंदर दो भाग हो गए, मतलब छोटी घेरे दिख रहे हैं तो प्रोटोजाइलम और बड़े घेरे दिख रहे हैं तो मेटाजाइलम। अगर उसके अंदर भी वो बाहर की तरफ परिधि की तरफ पहले बने मेटा प्रोटोजाइलम तो उसे बोलेंगे एक्सार्च, ठीक है दोस्तों। और यही एक्सार्च, यही प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ बने, ये स्थिति कैसी हो, इस तरह की हो। जैसे कि अभी अपन जब स्टेम के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें भी इस, इस तरह की स्थिति, स्थिति आएगी, यानी कि जो जाइलम स्थिति रहेगी वो किस तरह की रहेगी, अंदर की तरफ जो नोक है ना, ये नोक, ये नोक अंदर रहेगी, ठीक है दोस्तों। नोक अंदर रहेगी, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे प्रोटोजाइलम है और यहाँ मेटाजाइलम है। ये इमेज में आपको अगर आपने बुक वगैरह में पढ़ा होगा तो उसमें देखा होगा, तो इस तरह की स्थिति, इस तरह का जाइलम दिखाया जाता है। नोक, ये गोले नहीं बनाए जाते, ये नोक बनाई जाती है इस तरह से, ये जो नोक है इस तरह से, तो ये, ये एक्सार्च है और ये एंडार्च है, ठीक है। सेंटर के अंदर, सेंटर के अंदर की तरफ हो तो यानी कि पित्त की तरफ, पित्त की तरफ अगर ये नोक बनाए रखी है तो इसका मतलब क्या है, वो एंडार्च स्थिति है। और ये परिधि की तरफ बना रखी हो, ये पित्त की तरफ ये गोल गोल मोटाई वाला हिस्सा हो तो वो क्या हो गई, एक्सार्च स्थिति हो गई। और ये दोनों अगर सिमिलर बीच में आ जाए, मतलब बीच की स्थिति आ जाए, न एक्सार्च हो न एंडार्च हो, तो उसे मिजार्च बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये जो जाइलम फ्लोएम है इसको आप डिनोट कर सकते हैं। अब कैसे दिखाएंगे, अब ये इसको ऐसे ही क्यों बनाया, तो उसका रीज़न क्या है, देखो इस तरह से जब आप सेक्शन काटोगे तो आपको इस तरह से गोले दिखाई देते हैं, उन गोलों को इस तरह से दिखाया इन्होंने, ठीक है, ये इस तरह से। तो इसलिए उन्होंने क्या करा, इसको ऐसे थोड़ा गोल करके और इसमें ऐसे लाइन बना देते हैं ताकि ये किसको बताए, जाइलम को बताए, क्योंकि वेसल्स ऐसे लंबी लंबी ऐसे होती है वेसल्स, इसलिए इसको लाइन से दर्शाते हैं, जबकि इसमें डॉट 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 दिखाते हैं। डॉट डॉट दिखाने का मतलब क्या है, ये सेल्स है बहुत सारी, तो इसमें पेरेन्काइमेटस सेल ज़्यादा रहती है, इस वजह से फ्लोएम को इस तरह से दिखाते हैं और जाइलम को इस तरह से दिखाते हैं। तो ये सिंबल दिखाने का मतलब ये, इसमें बताने का मतलब ये है कि आपको डायग्राम जो बनाते हैं उससे पता चल जाता है कि ये इस चीज़ के लिए ये ऐसा डायग्राम बनाया गया है, ठीक है। तो अपन ने देखा कि ये इसके मुख्य भाग होते हैं। अब अपन इसी तरह से जो है पाइनस का जो रूट होता है उसका एक डायग्राम बनाते हैं, उसमें उसमें क्या डिफरेंस है उसको देखते हैं, ठीक है। थोड़ा छोटा बनाएंगे।
तो दोस्तों देखिए ये बनाया मैंने पाइनस का, एक अपन इफिड्रा का भी बना लेते हैं साथ में, ताकि अपन को उसका पता चल जाए कैसे बनाते हैं। तो देखो अपन ने इसके अंदर तीन डाय तीनों के डायग्राम बना लिए, यूँ समझ लो इसको, ये ये साइकस है, ये पाइनस है और ये इफिड्रा है, ठीक है दोस्तों, ये तीनों हैं। अब इसमें तीनों में क्या क्या चीज़ें कॉमन है वो देखते हैं। तो हमेशा याद रखना, जब अपन एनाटॉमी पढ़ते हैं तो एनाटॉमी को स्टडी करने के लिए किसी भी चीज़ का अपन जैसे रूट का एनाटॉमी पढ़ रहे हैं तो एनाटॉमी पढ़ने के लिए अपन क्या करेंगे, इसका टीएस लेंगे, अनुप्रस्थ सेक्शन, ठीक है, ट्रांसफर सेक्शन टीएस काटेंगे। तो आप एक लाइन को ऐड कर सकते हैं कि भाई अपन जड़ की अनुप्रस्थ का, काट में निम्न संरचनाएं देख सकते हैं। तो निम्न संरचनाएं कौन कौन सी है उनको अपन यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले क्या है, एपिब्लेमा, एपिडर्मिस या पिलीफेरस टिश्यू, पिलीफेरस लेयर। तो इस तीनों के अंदर बस इसमें देखो एपिब्लेमा और एपिडर्मिस ये कॉमन है। इसके अंदर भी क्या है, एपिब्लेमा और एपिडर्मिस ये कॉमन है, ठीक है। तो सबसे बाहर की जो लेयर होती है वो क्या है, एपिब्ले एपिब्लेमा या एपिडर्मिस प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब उसके अंदर जस्ट भाग जो है वो कौन सा होता है, कोर्टेक्स का होता है। तो तीनों के अंदर कोर्टेक्स प्रेजेंट होता है। अब कोर्टेक्स को जैसे आप इसको जो जैसे मान लो अगर उसके अंदर जब आपने अनुप्रस्थ सेक्शन काटा, अगर उसमें कुछ वेरिएशन दिख रहा है, दिखाई दे रहा है, तो उस कोर्टेक्स के भाग को आप जैसे आउटर कोर्टेक्स और इनर, ठीक है, इनर कोर्टेक्स, तो कोर्टेक्स को आप दो भागों में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। मतलब कोर्टेक्स अगर आपको दिखाए तो देखो मुख्य रूप से कोर्टेक्स के तीन भाग होते हैं, ठीक है। कौन कौन से भाग, देखो कोर्टेक्स को आपको लिखना होता है हमेशा, कॉमन बात करें अपन तो कोर्टेक्स के तीन भाग होते हैं। एक तो होता है हाइपोडर्मिस, मिडल कोर्टेक्स और एंडोडर्मिस, ठीक है। यानी कि यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पे ख़त्म होता है। तो आप इसको ऐसे कॉमन भी लिख सकते हो कि आउटर कोर्टेक्स और इनर कोर्टेक्स, ठीक है, इसके दो भाग भी बना सकते हो, आउटर आउटर कोर्टेक्स और इनर कोर्टेक्स, इस तरह से दो भागों में भी आप लिख सकते हो। और कोर्टेक्स में अगर स्पष्ट रूप से जैसे किसी के अंदर आपको कोलेनकाइमा दिख रही है, स्क्लेरेन्काइमा दिख रही है, तो आप उसको अगर अलग से दिख रही है तो हाइपोडर्मिस, मिडल कोर्टेक्स और एंडोडर्मिस, ये तीन चीज़ें आप इसको अलग से दिखा सकते हैं। जैसे अपन देखेंगे कि जैसे कोर्टेक्स के बाद में एंडोडर्मिस का पोर्शन है, तो जो पाइनस का जो एंडोडर्मिस होता है उसकी जो सेल्स होती है एंडोडर्मिस की जो सेल्स होती है पाइनस के अंदर, पाइनस के अंदर और एंडोडर्मिस की जो सेल्स होती है वो कैसी हो रही है, ऑरेंज कलर की होती है। क्यों होती है? क्योंकि उसके अंदर क्या होता है, सुबेरिन होता है, सुबेरिन या लिग्निन, ठीक है, सुबेरिन या लिग्निन जो है उसमें ज़्यादा मात्रा में स्टोर होता है उन सेल्स के अंदर, इसलिए इनकी जो एंडोडर्मिस होती है वो कैसी होती है, ऑरेंज कलर की, नारंगी कलर की दिखाई देती है, ठीक है। तो ये स्पष्ट इसमें दिखाई दे रही है। तो ये पाइनस की बात हो गई। जबकि साइकस, ओ सॉरी साइकस और इफिड्रा के अंदर ऐसा नहीं होता है। इसमें नॉर्मल एंडोडर्मिस होती है, मगर एंडोडर्मिस होती है। हमेशा याद रखना जो जड़ें होती है, जड़ों के अंदर पेरिसाइकल और एंडोडर्मिस स्पष्ट होती है, वेल डेवलप्ड होती है। क्यों होती है? क्योंकि अपन ने पढ़ा है इसमें लेटरल जो रूट निकलती है, लेटरल रूट जो होती है वो पेरिसाइकल से निकल के जाती है। इस वजह से हमेशा जड़ के अंदर, अधिकतर जड़ों के अंदर जो क्या होता है, पेरिसाइकल और एंडोडर्मिस क्या होती है, स्पष्ट होती है। कुछ लेयर की सेल्स की बनी होती है या नॉर्मल एक लेयर की सेल की बनी होती है। तो ये याद रखना। तो अपन ने देखा इसमें कॉमन चीज़ें एपिडर्मिस हो गई, कोर्टेक्स हो गया और एंडोडर्मिस हो गया। जिसमें एंडोडर्मिस किसकी, पाइनस की एंडोडर्मिस कैसी होती है, ऑरेंज कलर की होती है, जिसकी वजह से ये अलग से अपन को दिखाई दे सकती है। उसके बाद में पेरिसाइकल होता है, तो पेरिसाइकल तीनों के अंदर प्रेजेंट होता है, कॉमन होता है। उसके बाद में अपन बात करते हैं इनके वेस्कुलर की, ठीक है। और अंदर जो देखो यहाँ पित्त होता है, यहाँ पे भी पित्त है, ठीक है, और यहाँ पे भी पित्त है। रूट के अंदर तीनों के अंदर पित्त प्रेजेंट होता है। और देखो हमेशा याद रखना ये जो cycas है, पाइनस है, इनके अंदर वेसल्स एब्सेंट होती है, जबकि इफिड्रा के अंदर वेसल्स प्रेजेंट होती है। क्यों प्रेजेंट होती है वेसल्स? किसके अंदर वेसल्स प्रेजेंट होगी? जाइलम, जाइलम के अंदर प्रेजेंट होगी। क्यों प्रेजेंट होगी? क्योंकि ये जेरोफाइटिक कैरेक्टर भी रखता है, ठीक है। तो इस वजह से ये किससे समानता दर्शाता है? Angiosperm प्लांट से समानता दर्शाता है, मगर ये पूरी तरह नहीं होता है, ठीक है, पूरी तरह angiosperm की तरह नहीं होता है। और यहाँ पे देखो मैंने इनको बोला कि भाई ये एपिब्लेमा या एपिडर्मिस कह सकते हो, मगर पीली पीलीफेरस लेयर इसको नहीं बोलेंगे। किसके अंदर? पाइनस के अंदर। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि अपन को पता है कि जो पाइनस होते हैं, पाइनस के अंदर जो रूट होती है उसके अंदर रूट हेयर नहीं होते हैं। रूट हेयर नहीं होंगे, इसका मतलब क्या होगा कि इसके अंदर माइकोराइजा प्रेजेंट होती है, जो क्या करती है इसमें सिम्बायोटिक रिलेशन होता है इसके अंदर, ठीक है। तो इस वजह से इसके अंदर रूट हेयर एबसेंट होंगे, ठीक है, जबकि इसके अंदर क्या होंगे, यहाँ पे रूट हेयर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप रूट हेयर को भी दिखा सकते हो, तो ये इसके अंदर हो। तो ये कॉमन चीज़ें आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखेंगे कि देखो यहाँ पे एक अलग स्ट्रक्चर बनाया मैंने, यहाँ पे देखो कॉमन है दोनों में, तो यहाँ पे ये क्या है, तो ये देखो है तो ये जाइलम ही है ये, और यहाँ पे ये जो है ये मेटाजाइलम है और ये प्रोटोजाइलम है। यहाँ पे बीच में एक गेंद ये गोल गोल सी बनाई है जो, ये क्या है, तो ये क्या है, रेजिन डक्ट है। ये क्या है, रेजिन डक्ट, ठीक है। रेजिन जो है पाइनस के जो प्लांट्स होते हैं उनसे रेजिन सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होता है एक तरह से जो निकलता है, तो इसको जो है इसके अंदर डक्ट्स यानी कि कुछ ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, जिससे क्या होता है रेजिन सिक्रेट होता है। तो वो कहाँ पाया जाता है, जो जाइलम होता है या जाइलम के जो प्रोटोजाइलम होता है उसके एक बीच वाले भाग में पाया जाता है। और ये इस वजह से ये कैसा हो जाता है, वाई के शेप का हो जाता है, तो हमेशा याद रखना पाइनस जो होता है, पाइनस के अंदर जो रूट है उसके अंदर जो जाइलम होता है वो कैसा होता है, वाई शेप का होता है, जो प्रोटोजाइलम। इसमें भी देखो एग्जार्च स्थिति है, इसमें भी एग्जार्च है। तो रूट के अंदर, रूट के अंदर क्या होगा, जो वेस्कुलर बंडल होते हैं वो कैसे होंगे, एग्जार्च होंगे और रेडियल होंगे, अरिये होंगे, अरिये, अरिये या रेडियल। देखो रेडियल का मतलब क्या है, जैसे ये जाइलम है, फिर ये फ्लोएम है, फिर जाइलम है, फिर फ्लोएम है, फिर जाइलम। इस तरह से आप इसको जैसे सेक्शन को काटोगे इस तरह से, तो ये आपको इधर ये जाइलम, आधा जाइलम फ्लोएम मिल गया, ऐसे इधर एक जाइलम फ्लोएम मिल गया। इस तरह से ये रेडियली प्रेजेंट होते हैं, तीनों के अंदर कॉमन है, ठीक है, जाइलम फ्लोएम। और इसके अंदर पिथ होता है, तीनों में पिथ होते हैं, ठीक है। तो हमेशा याद रखना जो पाइनस की जो रूट है उसमें दो स्पेसिफिकेशन क्या है, एक तो एंडोडर्मिस जिसके अंदर जो सेल होती है वो ऑरेंज कलर की होती है, उसका रीजन क्या है, उसमें सुबेरिन और लिग्निन का क्या होता है, क्या नाम, थिकनिंग या स्टोर कह सकते हो आप, स्टोरेज होता है उसके अंदर, इस वजह से वो कैसे दिखाई देने लग जाती है ऑरेंज कलर की। जबकि बाकी सब में क्या होता है, ऐसा स्पष्ट अलग मतलब कोई इतना सुबेरिन का जमाव नहीं होता है, इस वजह से इतना स्पष्ट दिखाई नहीं देती या ऑरेंज कलर की नहीं होती, कॉमन कलर कॉमन प्रेजेंट होती है। यहाँ पे अपन ने देखा दोस्तों कि जो cycas Pinus और इफिड्रा होती है, इनकी तीनों की रूट्स जो होते हैं कॉमन होती है, मतलब इनके अंदर जो स्ट्रक्चर होती है, एनाटॉमी है जो कॉमन है इसके अंदर, तो आपको याद रखना है, एपिडर्मिस होती है, कॉर्टेक्स होता है, एंडोडर्मिस है, पेरिसाइकल और जाइलम वेस्कुलर बंडल होते हैं, जाइलम फ्लोएम होते हैं और पिथ होता है। तो ये चीज़ें कॉमन है तीनों के अंदर, चार जो भी प्लांट्स में ज़्यादातर में ही कॉमन ही होती है मतलब, मगर उसमें जैसे कुछ चीज़ें स्पेशल पाई जाती है तो अपन ने इसमें अलग से देख लिया। अब ये जो स्थिति है इनकी, जैसे यहाँ पे मैंने बताया आपको तीन ट्राई आर्च, टेट्रा आर्च या जो भी आगे अगर ये सेकेंडरी ग्रोथ करती है तो इन तीनों के अंदर क्या पाई जाती है, सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है। सेकेंडरी ग्रोथ होने की वजह से इनकी जो है जाइलम फ्लोएम जो है इनकी नंबर बढ़ेंगे, मतलब इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम जो होता है वो क्या करेगा, सेकेंडरी जाइलम सेकेंडरी फ्लोएम बनाएगा। तो इसमें तीनों में क्या होंगे, सेकेंडरी जाइलम सेकेंडरी फ्लोएम बनेंगे, ठीक है। तो इस वजह से इनकी मोटाई भी बढ़ सकती, बढ़ जाएगी मतलब। तो इस तरह से इनके अंदर पाया जाता है। अब एक चीज़ और है कि जो साइकस होता है उसके अंदर एक स्पेशल टाइप की रूट्स भी प्रेजेंट होती है, जिसे कोलरॉइड रूट बोलते हैं, ठीक है, कोरेलॉइड रूट, ठीक है, परवालाभ मूल। ये परवालाभ मूल जो होती है उसमें क्या विशेषता है, देखो सब कॉमन रहती है, ऐसी की ऐसी रहती है सेम टू सेम, बस फ़र्क क्या रहता है कि यहाँ पे बीच में एक जो बीच वाला कॉर्टेक्स है, मिडल कॉर्टेक्स, इस मिडल कॉर्टेक्स में क्या पाया जाता है, यहाँ पे ये पूरे कॉर्टेक्स के अंदर ये पूरा ग्रीन होता है, ठीक है। आप इसकी शॉर्ट वीडियो डाली हुई है उसमें देख सकते हैं, ये ग्रीन रहता है, इसको एल्गल जोन बोलते हैं, ठीक है। एल्गल जोन क्यों बोलते हैं एल्गल जोन, क्योंकि इसके अंदर क्या होते हैं, नोस्टोक पंक्टिफॉर्मी और एनाबिना साइकेडिसिरम जो है इसके अंदर ब्लू ग्रीन एल्गी प्रेजेंट होती है, जो क्या करती है नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती है, इसलिए इसको एल्गल जोन बोलते हैं। और ये क्या है, सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। बाकी सब चीज़ें जो है इसमें जो कॉमन पाई जाती है वो ऐसी पाई जाती है। तो कोलोर रूट नॉर्मल रूट cycas की, coralloid root की स्ट्रक्चर देखी, पाइनस की रूट की स्ट्रक्चर देखी अपन ने, और इफिड्रा के रूट की स्ट्रक्चर देखी। तो इसके अंदर जो है ये सभी चीज़ें कॉमन प्रेजेंट होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमें याद रखना है इसके अंदर वेसल्स प्रेजेंट होगी रूट के अंदर, क्योंकि अपन को बताइए जेरोफाइटिक कैरेक्टर, और ज़्यादा जब सेकेंडरी ग्रोथ होगी तो जाइलम ज़्यादा डेवलप होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसको वाटर को ज़्यादा एब्जॉर्ब करना है, क्योंकि ये जेरोफाइटिक प्लांट है, इस वजह से इसके अंदर जो जाइलम होगा वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, तभी तो जल्दी से जल्दी जल को या वाटर को एब्जॉर्ब कर पाएगा। तो इसलिए ज़्यादा डेवलप कौन सा होगा इसमें, जाइलम पार्ट होगा। बाकी इसके अंदर अपने देखा एंडोडर्मिस की एक स्पेशल है, जबकि इसके अंदर रेजिन डक्ट भी प्रेजेंट है। ठीक है, तो इस तरह से इसके अंदर ये सभी चीज़ें जो है कुछ कॉमन है, कुछ डिफ्रेंशिएट है, बाकी ज़्यादातर क्या है कॉमन है, नॉर्मल चीज़ें इसके अंदर प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, तो अब अपन बात करेंगे स्टेम के स्ट्रक्चर की। तो अब बात करेंगे अपन तने की। ठीक है दोस्तों, तो स्टेम के अंदर अपन देखेंगे कि भाई cycas का जो स्टेम होता है उसके अंदर किस तरह की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। तो हमेशा याद रखना जो cycas का जो स्टेम होता है इस तरह का स्ट्रक्चर मैंने क्यों बनाया अब बाहर से, तो आप देखेंगे जो cycas होता है, cycas के अंदर जो तना होता है बाहर से अपन देखते हैं तो अपन ने पढ़ा था कि इसके अंदर लीफ ट्रेस या लीफ बेस जो होते हैं, लीफ बेस यानी कि लीफ का जो आधारी भाग होता है वो पूरी तरह से गिरता नहीं है, कुछ हिस्सा जो है उसके तने पे लगा रह जाता है। इस वजह से ये क्या कैसे रहती है, ये ऐसे उभरी हुई सी रहती है और खुरदरी रहती है। तो अपन ऐसे देखेंगे कि ये कुछ भाग जो है इस तरह का रहता है इसका, और अंदर की तरफ जो है इसके अंदर जाइलम फ्लोएम जो है इस तरह से प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, जैसे अपन ने इसके रूट की स्ट्रक्चर की बात की थी, वैसे ही अपन जो है कॉमन देखेंगे कि इनके अंदर क्या चीज़ें कॉमन है। ठीक है, तो इसका जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं अपन, तो इसमें अपन क्या देख रहे हैं कि कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर जो है इसकी कॉमन स्ट्रक्चर, cycas के जो तना होता है उसके अनुप्रस्थ जो सेक्शन काटते हैं, टीएस काटते हैं, तो इस तरह की स्ट्रक्चर दिखाई देती है। ऐसे ही अपन पाइनस की बात करते हैं, पाइनस का स्ट्रक्चर बना लेते हैं अपन साथ में। ठीक है दोस्तों, तो ये है पाइनस। तो पाइनस के अंदर आप देखेंगे कि जो ठीक है इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, और इनके अंदर भी क्या होती है इस तरह से ठीक है, इस तरह की संरचनाएं देखने को मिलती हैं। ये जो बना रहा हूँ मैं, अब यहाँ पे अपन क्या देखेंगे कि ये होता है बाहर की तरफ फ्लोएम। ये जो फ्लोएम है ये इसके अंदर, तो यहाँ पे भी देखो ये बाहर की तरफ मैंने क्या बना दी है, फ्लोएम बना दी। और ये क्या है, जाइलम है, ये जाइलम है दोस्तों। तो यहाँ पे अपन ने देखा, देखो स्ट्रक्चर में देखो समानताएं देखने को मिल रही है आपको। तो इस तरह से आप क्या देखोगे कि कुछ कॉमन चीज़ें इसके अंदर प्रेजेंट है। अब ऐसे ही अपन बना रहे हैं इफिड्रा का। तो इफिड्रा के अंदर भी देखो दोस्तों, इफिड्रा क्या है, जीरोफाइट प्लांट है और उसके अंदर कुछ श्रृंगिकाएँ इस तरह की होती है, तो इस वजह से उसका थोड़ा सा डायग्राम भी इस तरह से हो जाता है। तो यहाँ जो इस तरह से जो है आप देखेंगे तो मैंने ये डायग्राम बनाया है इसके अंदर। तो ये जो बना रहा हूँ, ये बाहर की तरफ जो मैंने लाइन बनाई है, ये इसके अंदर है हाइपोडर्मिस होती है दोस्तों। ये क्या होती है, हाइपोडर्मिस होती है, जो किसकी बनी होती है, स्क्लेरेन्काइमा की बनी होती है। और इसी के अंदर क्या होते हैं, बीच बीच में यहाँ पे यहाँ होते हैं स्टोमा, ठीक है, इनको कॉमनली स्टोमेटा भी बोल सकते हो, ठीक है, स्टोमेटा। और अंदर की तरफ ये वापस से वही जाइलम और फ्लोएम, ठीक है दोस्तों, ये जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट। अब इनका लेबलिंग करेंगे अपन, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर प्रेजेंट है। देखो वैसे तो कॉमन लग रहा है तीनों चीज़ें, तीनों के जो डायग्राम आप देखोगे स्टेम के, तो उसमें कॉमन चीज़ें लग रही है, मगर इसमें कुछ चीज़ें अलग हैं और कुछ चीज़ें समान हैं, तो उनको अपन देखेंगे। तो देखो साइकस का जो तना होता है उसके ऊपर लीफ बेस होने की वजह से ये जो कुछ जो है ऊपर की तरफ जो एपिडर्मिस होती है, जो एपिडर्मिस होती है दोस्तों, ये साइकस की जो एपिडर्मिस होती है वो कैसी होती है, डिसकंटिन्यूअस होती है, असतत होती है। असतत मतलब जैसे एक पूरी कंटिन्यू कोशिकाओं की एक लेयर नहीं बनाती है, जैसे ये बाहर की तरफ लेयर बना रही है ना, जैसे एपिडर्मिस है इसके अंदर, इसके अंदर भी जो है एपिडर्मिस है ये। अब इसमें एपिडर्मिस जो है इसमें कंटिन्यूअस है, इसमें भी कंटिन्यूअस है लगभग, मगर जो है ये ऐसे गर्त और उभार है, इसके अंदर लाइन लाइन होती है। जैसे आप इसका जब तना देखोगे तो इसमें आपको इस तरह से कुछ बाहर से संरचनाएँ दिखाई दे, मतलब वो ऐसे डिजाइन, मतलब गर्त बने, गर्त और उभार बने हुए होते हैं। तो जब आप सेक्शन काटोगे तो गर्त और उभार की वजह से आपको इस तरह से इसका तना दिखाई देगा। तो एपिडर्मिस cycas के अंदर कैसी होती है, डिसकंटिन्यूअस असतत होती है, मगर यहाँ पे कंटिन्यूस होती है, पूरी होती है। और यहाँ पे क्या होती है, जो एपिडर्मिस होती है उस पर क्या पाई जाती है, बहुत सारी क्यूटिकल होती है। क्यूटिकल क्या होती है, जैसे अपन सर्दियों में क्रीम लगाते हैं, क्यों? क्योंकि अपनी जो स्किन होती है वो रफ ना हो, इसी वजह से। इसी तरह प्लांट भी क्या करते हैं, एक वैक्सी परत होती है, वैक्सी लेयर होती है, जो अपने ऊपर तब इसकी एपिडर्मिस के ऊपर बहुत सारी लेयर चला देते हैं। क्यों लेते हैं, क्योंकि जैसे एक सनलाइट ज़्यादा होती है तो उससे बचने के लिए, ठीक है, और वाटर वेपर जल की हानि को रोकने के लिए भी ये इस तरह से वैक्स की लेयर जो है इसके ऊपर चढ़ा लेते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर क्यूटिकल की लेयर होगी, ठीक है। ये तीनों में जो कॉमन चीज़ें थी वो अपन ने देखी, ठीक है दोस्तों। अब अपन देखेंगे कि इसके बाद में अंदर का जो भाग होता है, एपिडर्मिस के बाद अपन ने पढ़ा हमेशा क्या होता है, कोर्टेक्स होता है, कोर्टेक्स। तो देखो कोर्टेक्स के अंदर जो cycas का जो प्लांट होता है उसमें तो होता है ये, जैसे गोल गोल मैंने बनाई है बीच बीच में, इसको बोलते हैं म्यूसिलेजिनस डक्ट, ठीक है, या म्यूस श्लेष्मीय ग्रंथियाँ या श्लेष्मीय जो नाल पाई जाती है इसमें। तो ये जो है श्लेष्मीय ग्रंथियाँ पाई जाती है। जबकि इसके अंदर अपन ने देखा ये जो कोर्टेक्स वाला भाग होता है, इस कोर्टेक्स वाले भाग में क्या होता है, रेजिन डक्ट होती है, ठीक है। किसके अंदर, पाइनस के अंदर रेजिन डक्ट वो प्रेजेंट होती है। जबकि इसके अंदर कई कई कभी कभी जो है कोर्टेक्स जो भाग होता है, कोर्टेक्स भाग जो है दो भागों में बटा होता है। इसका रीजन क्या है, कोर्टेक्स भाग दो भागों में होता है। एक तो मैंने बताया था आपको ये, ये इसकी क्या है, हाइपोडर्मिस है, और ये है आपके कोलेनकाइमा, ठीक है, कोलेनकाइमा, और ये है आपके एंडोडर्मिस, ठीक है। तो जो इफिड्रा है, इफिड्रा का जो कोर्टेक्स होता है उसके अंदर हाइपोडर्मिस होती है, कोलेनकाइमा होती है, एंडोडर्मिस, या इसको मिडल कोर्टेक्स भी बोल सकते हो आप। मगर कोलेनकाइमा क्यों बोल रहे हैं, उसका रीज़न क्या है, तो आपने पढ़ा होगा कोशिकाओं के बारे में, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Parenchyma normal मर्दुतई कोशिकाएं होती है जो सभी के अंदर पाई जाती है। अब पेरेनकाइमा के अंदर यूँ मान लो कि प्लास्टिड प्रेजेंट है तो उसको आप क्या बोल सकते हो, कोलेनकाइमा भी बोल सकते हो, वो थोड़ी डेवलप होगी पेरेनकाइमा के कंपेयर में, ठीक है। तो उनकी कोलेनकाइमा क्यों बोला इसको, क्योंकि इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है। और क्यों क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है एफिड्रा के तने के अंदर, क्योंकि अपन ने पढ़ा था कि इनकी जो पत्तियाँ होती है वो स्केली होती है, स्केली लीव सल की पत्तियाँ होती है, उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट बहुत कम या तो नहीं होता है, मतलब होता ही नहीं है समझ लो, तो होता ही नहीं है, पत्तियाँ भी छोटी छोटी होती हैं। तो इस वजह से इसमें फोटोसिंथेसिस कैसे होगा? तो अपन ने पढ़ा था जो जीरोफाइट प्लांट होते हैं उसके जो स्टेम होते हैं, तने होते हैं, वो क्या करते हैं, ग्रीन कलर के हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? तो उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। तो क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, इस वजह से इन सेल्स को अपन ने क्या नाम दे दिया, कोलेनकाइमा नाम दे दिया। तो इनके कोलेनकाइमा प्रेजेंट होगी और यहाँ पे जो है एंडोडर्मिस होगी। तो एंडोडर्मिस ज़्यादा स्पष्ट वेल डेवलप्ड नहीं होगी, इसके अंदर भी जो है स्क्लेनकाइमा सॉरी एंडोडर्मिस जो है वेल डेवलप नहीं होगी। तो इसको इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। इसके अंदर स्क्लेनकाइमा सॉरी एंडोडर्मिस जो है वो स्पष्ट नहीं होती है, पेरिसाइकल भी स्पष्ट नहीं होती है, इस वजह से मैंने यहाँ पे नहीं बनाया। तो यहाँ पे भी मैंने देखो स्क्लेनकाइमा और सॉरी एंडोडर्मिस और पेरिसाइकल को मैंने नहीं दर्शाया है। क्यों नहीं दर्शाया है? क्योंकि अंदर स्पष्ट नहीं होती है, ठीक है। जिसमें होती है मैंने उसके अंदर थोड़ा आपको दिखा दिया है। तो यहाँ पे भी पेरिसाइकल भी होगी इसके अंदर और एंडोडर्मिस भी होगी, ठीक है दोस्तों। तो अब देखो यहाँ पे मैंने कुछ लाइन सी बनाई है, तो इसको बोलते हैं गिर्डल, ठीक है, griddle leaf trace, और एक होता है direct leaf trace. ये होते क्या है, ये कैसे, ये इनका नाम, इसका नाम ऐसा क्यों रखा गया? देखो ये cycas के अंदर ही प्रेजेंट है ओनली फॉर, पाइनस में नहीं है, इफिड्रा के अंदर नहीं है। तो इसमें ये क्यों है, क्या है, इस चीज़ के बारे में अपन देखते हैं। तो गिर्डल लीफ यानी कि इसको बोलते हैं गिर्डल मेखला पर्ण अनुपथ, ठीक है, और इसको बोलते हैं सीधे, ठीक है, मेखला या आप कह सकते हो खाली जगह बोल सकते हो आप। तो ये लीफ ट्रेस, ट्रेस क्या बोलते हैं, जैसे किसी चीज़ की पहले की, जैसे मान लो वो चीज़ थी वहाँ पे पहले से, तो उसके कुछ अवशेष मिले हो आपको, तो उसको ट्रेस बोल सकते हैं आप कि भाई इसके कुछ बाकी हिस्सा मिला है या कुछ चीज़ मिली है कि भाई यहाँ पे कोई चीज़ पहले से मौजूद थी तो उसका ट्रेस मिला है। तो इसलिए इसलिए नाम देखो गिर्डल लीफ ट्रेस, मेखला पर्ण अनुपथ, पर्ण अनुपथ यानी कि यहाँ पे जब जैसे ये एक मान लो cycas का एक प्लांट है, ठीक है, इसमें ऐसे पत्तियाँ लगी रहती है, आपने देखा होगा, ठीक है, और ये जैसे जैसे बढ़ता जाता है, जैसे मान लो ये यहाँ से ऊपर बढ़ेगा तो ये पत्तियाँ यहाँ ख़त्म हो जाएगी और ये यहाँ पे ऊपर नई पत्तियाँ आ जाएगी, तो ये ख़त्म होगी, तो ये इस तरह से पूरी तरह ख़त्म नहीं होगी, इसका कुछ हिस्सा जो है यहाँ पे बचा हुआ रह जाएगा, तने पे लगा हुआ रह जाता है। तने पे लगा हुआ रहने की वजह से ये देखो इस तरह से मान लो ये तना आगे बढ़ गया, ठीक है, तो ये कुछ हिस्सा बचा हुआ रह गया। तो अपन क्या देखते हैं कि जो cycas का ये वाला हिस्सा, जैसे ये जो पूरा हिस्सा होता है, इसको बोलते हैं रेचिस, ये है रेचिस। तो रेचिस जो होते हैं इनके अंदर भी क्या होते हैं, वेस्कुलर बंडल होते हैं, यानी कि संवहन ऊतक होते हैं, जाइलम फ्लोएम होते हैं। तो अपन क्या देखते हैं कि जो पत्ती का जो लीफलेट होता है, लीफलेट के अंदर भी जाइलम फ्लोएम होते हैं। क्यों? क्योंकि जाइलम फ्लोएम अगर नहीं होगा तो उसके अंदर जो वाटर का या सुक्रोज का जो ना संवहन होता है या एक जगह से दूसरी जगह जाने का या पहुंचाने का काम होता है, तो वो नहीं हो पाएगा। तो जब अपन देखते हैं कि यहाँ से पत्तियाँ गिर जाती है, तो अब देखते हैं कि जो तना है, तने के बीच में अपन ने देखा यहाँ पे ये जाइलम फ्लोएम है, तो यहाँ है जाइलम फ्लोएम, तो यहाँ से निकल कर ये इस तरह से एक गिर्डल गिर्डल की फॉर्म में और एक डायरेक्ट निकल कर कहाँ जाते हैं, इस लीफ के अंदर जाते हैं, यहाँ पे अंदर की तरफ रेचिस के अंदर जाते हैं, मतलब ये चेन जो है अंदर की तरफ जाती है। तो इस तरह से ये जो जॉइंट होता है ये बाद में जो है पत्ती तो गिर जाती है, तो ये बीच में जो जाइलम फ्लोएम होते हैं इसके, वो क्या हो जाते हैं, धीरे धीरे ख़त्म हो जाते हैं या कुछ बचे हुए रह जाते हैं, यानी कि खाली जगह रह जाती है। तो इस वजह से यहाँ पे जैसे जैसे कुछ मेखला यानी कि खाली जगह की संरचना जैसी बन जाती है। तो इस वजह से यहाँ पे इसको बोल देंगे griddle leaf trace, और कुछ डायरेक्ट होते हैं तो उसे बोलेंगे direct leaf trace. तो इसमें चार तरह के होते हैं इसमें लीफ ट्रेस, दो तो कैसे होते हैं गिर्डल वाले और दो होते हैं direct leaf trace. तो इस तरह से इसके अंदर ये जो है स्पेशल संरचना देखने को मिलती है। क्यों क्यों देखने को मिलती है? क्योंकि इसके अंदर जो पत्तियाँ होती है वो मुकुट पे शीर्ष पे लगती है, फिर धीरे धीरे जो है नष्ट हो जाती है और उसका पूरा हिस्सा नष्ट नहीं होता है, कुछ हिस्सा लीफ का जो बेस है वो बचा हुआ रह जाता है। इस वजह से इसके कुछ हिस्से की वजह से यहाँ पे जो है ये मेखला नुमा संरचनाएँ बन जाती है। ठीक है, वो किस वजह से बनती है? क्योंकि यहाँ पे क्या क्या थे, सेवन बंडल थे या जाइलम फ्लोएम थे या जाइलम के उत्तक, जाइलम फ्लोएम के उत्तक थे, जो धीरे धीरे क्या होती है पत्तियाँ तो नष्ट हो गई हैं अब यहाँ से, मतलब आगे जाइलम फ्लोएम को क्या करना होता है, सप्लाई करना होता है, मतलब फूड वगैरह वो, तो वहाँ पे अगर अब वो चीज़ है ही नहीं तो उसका काम भी नहीं है, तो वो क्या हो गई, इनएक्टिव हो गए, तो वो धीरे धीरे क्या हो जाते हैं वहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं। तो इस वजह से उसके कुछ हिस्से बच जाता है या कुछ भाग बच जाता है या उसे अवशेष मिलता है, तो इसका नाम रख दिया griddle leaf trace. ठीक है, तो इस तरह से इसके अंदर जाइलम फ्लोएम जो है प्रेजेंट होने की वजह से इसका ये जो है एक ट्रेस के रूप में बाद में मिलते हैं, तो इसलिए इसका नाम रख दिया लीफ ट्रेस, जो इनके अंदर देखने को नहीं मिलता है। तो अपन ने क्या देखा कि एपिडर्मिस होती है, तीनों में एपिडर्मिस प्रेजेंट है, ठीक है। मगर इसमें क्या होती है, डिसकंटिन्यूस होती है, किस वजह से, इसके ऊपर जो है ये leaf trace, sorry leaf base जो होते हैं वो बचे हुए रह जाते हैं इस वजह से, ठीक है। फिर उसके बाद में कोर्टेक्स वाला, वो कोर्टेक्स वाला जो रीजन है, कोर्टेक्स वाले रीजन के अंदर अब इसमें तो क्या पाए जाते हैं, कोर्टेक्स वाले रीजन में, लीफ ट्रेसेस प्रेजेंट होते हैं, कुछ म्यूसिलेजिनस डक्ट होती है, और इसके अंदर अपन क्या देखते हैं कि रेजिन डक्ट्स इसके कोर्टेक्स के अंदर प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। और इसमें अपन क्या देखते हैं, इसका जो कोर्टेक्स होता है उसमें तीन भाग होते हैं, हाइपोडर्मिस, कोलेनकाइमा और एंडोडर्मिस। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोलेनकाइमा इसलिए होती है क्योंकि ये जो है जीरोफाइटिक प्लांट है, इसमें लीव्स जो है उसके अंदर फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, तो इसका तना जो है फोटोसिंथेसिस का काम करता है, ठीक है। तो इस तरह से इसके अंदर होता रहता है। फिर उसके बाद में आपकी बात करेंगे अपन पेरिसाइकल और एंडोडर्मिस और पेरिसाइकल। तो इनमें अपन ने देखा कि पेरिसाइकल और एंडोडर्मिस जो है स्पष्ट नहीं है, इसमें अंदर भी स्पष्ट नहीं है, जबकि इसके अंदर थोड़ा बहुत रहता है, तो इसको अपन ने यहाँ पे दर्शाया। उसके बाद में अपन बात करेंगे कि जाइलम और फ्लोएम। तो जाइलम फ्लोएम में अपन देखेंगे इन तीनों के अंदर, तीनों के अंदर अब आप क्या देख रहे हो कि जाइलम फ्लोएम के बंडल है जो कॉन्जॉइंट है। कॉन्जॉइंट का मतलब क्या है, यहाँ पे देख रहे हैं ये जाइलम है, सॉरी ये फ्लोएम है और ये जाइलम है, दोनों क्या है एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए हैं। तो इस तरह से ये आप इसको देख सकते हो, ये एक यहाँ पे जाइलम है और ये एक फ्लोएम है, ठीक है। तो ये जो जाइलम फ्लोएम है इनके बीच में यहाँ पे क्या है, कैम्बियम है, और ये क्या है, जाइलम है, और ये है फ्लोएम। अब जाइलम में ये वाला भाग जो है मेटाजाइलम और ये वाला भाग है प्रोटोजाइलम। तो आप देखोगे जहाँ पे तिकोना भाग किधर है, यहाँ पे पित्त की तरफ है, ठीक है, यहाँ पे पित्त की तरफ है और यहाँ पे भी पित्त की तरफ है। तो इसका मतलब ये स्थिति कौन सी होगी, ये स्थिति होगी एंड आर्च, अंतः आदि दारुक, यानी कि प्रोटोजाइलम कहाँ है, अंदर केंद्र की तरफ है प्रोटोजाइलम, इसमें भी प्रोटोजाइलम के अंदर है, तो तीनों में प्रोटोजाइलम कहाँ है, केंद्र की तरफ है। और इसमें कैम्बियम है प्रेजेंट, बताया मैंने आपको, तो तीनों में कैम्बियम प्रेजेंट है, तो इसकी वजह से कैम्बियम प्रेजेंट होने की वजह से क्या होगा, इनके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ होगी, ठीक है। तो कैम्बियम बनेगा कैसे, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम जो है बनेगा इनके अंदर, और फिर क्या करेगा, सेकेंडरी ग्रोथ करेगा। तो अपन क्या देखते हैं कि जाइलम जो होता है, जाइलम के अंदर जो कैम्बियम की जो रिंग होती है वो हर साल नई बनती है और उससे सेकेंडरी जाइलम सेकेंडरी फ्लोएम बनते हैं, ठीक है, इसलिए इसको पॉलीजाइलिक बोलेंगे। और जबकि पाइनस के अंदर एक ही बार रिंग बनती है तो इस वजह से इसको मोनोजाइलिक बोलेंगे, ठीक है। पॉलीजाइलिक और मेनोजाइलिक क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इस कैम्बियम की रिंग जो है बार बार बनेगी जब सेकेंडरी ग्रोथ होगी, हर साल जब जैसे अगले इस साल सेकेंडरी ग्रोथ होनी है मान लो, तो कैम्बियम की रिंग बनेगी, फिर अगले साल और वापस नहीं बनेगी, जबकि इसमें नहीं बनती, पहले से जो कैम्बियम की रिंग बन गई उसी से सेकेंडरी जाइलम सेकेंडरी फ्लोएम बनते रहते हैं, इसलिए इसको नाम, इसका नाम तो क्या हो गया मोनोजाइलिक, मोनोजाइलिक, और इसका हो गया पॉलीजाइलिक, ठीक है। और इनके जो यहाँ पे देखो बीच बीच में क्या होंगे, मेडुलरी रे, मतलब कुछ कोशिकाएं जो है इस तरह से पित्त से लेकर निकल कर कहाँ जाएगी, इस तरह से बाहर की तरफ चली जाएगी, यहाँ से यहाँ से मेडुलरी रे, इसको मज्जा किरणें बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेडुलरी रे। मेडुलरी रे जो है इसके अंदर, अब इनमें जो मेडुलरी रे और ये जो जाइलम फ्लोएम जो है पित्त वगैरह जो है ये कैसे होंगे, थोड़े बड़े बड़े होंगे, वेल डेवलप होंगे, फैले हुए रहेंगे, तो इसको बोलेंगे मेनोजाइलिक। देखो यहाँ लिखा है मेनोजाइलिक और ये है मोनोजाइलिक, यानी कैम्बियम की रिंग की बात हो रही है यहाँ पे, और यहाँ पे ये पित्त वो वेस्को जो मेडुलरी रे है इनके सक्रे और चौड़े की बात हो रही है, तो यहाँ चौड़े रहते हैं तो इसलिए इसको नाम दिया मोनोजा मेनोजाइलिक, और यहाँ पे जो है संकरे रहते हैं इसलिए इसको बोलेंगे पिक्नोजाइलिक, ठीक है दोस्तों, पिक्नोजाइलिक और मोनोजाइलिक, तो इसका जो है पिक्नोजाइलिक और मोनोजाइलिक होता है। तो मैं बात कर रहा था <clears throat> फ्लोएम जो है इसके साथ में जुड़ा हुआ होता है, इसलिए इसको बोलेंगे कॉन्जॉइंट, संयुक्त, ठीक है। और कैम्बियम प्रेजेंट है तो क्या होगा, ओपन, यानी कि खुला हुआ। खुला हुआ का मतलब क्या है कि इसमें जाइलम और फ्लोएम जो है सेकेंडरी ग्रोथ करेंगे, सेकेंडरी जाइलम बनेगा, सेकेंडरी फ्लोएम बनेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में कोलेट्रल, कोलेट्रल, कोलेट्रल का मतलब क्या है, सम पार्ट्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखो एक बंडल है, उसके पास में दूसरा बंडल, फिर तीसरा बंडल, फिर चौथा बंडल, ऐसे ऐसे पूरा एक वलय के अंदर ही प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसको कोलेट्रल बोलते हैं, ठीक है। तो तीनों के अंदर कोलेट्रल है, कॉन्जॉइंट है और ओपन है। और क्या है इसके अंदर, जो एंड आर्च है, स्थिति क्या है, एंड आर्च स्थिति है। अब ये जो है di arch, tetra arch, poly arch, poly arch भी बोल सकते हो आप, क्योंकि बहुत सारे अगर के दो से तीन से चार से ज़्यादा अगर बने हुए हैं इसके अंदर जो वेस्कुलर बंडल, तो उसको आप क्या बोलोगे, पोली आर्च बोलोगे। तो स्थिति कैसी है, पोली आर्च है इसके अंदर, पोलियार्च। अब देखो जब इसके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ होगी, द्वितीयक वृद्धि होगी, तो यहाँ पे अपन देखेंगे कि ये अपने सेकेंडरी बाहर की तरफ क्या बनाएंगे, सेकेंडरी फ्लोएम, और अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम। तो ये अपने आप ही बढ़ते जाएंगे, बढ़ेंगे तो ये इसकी जो परिधि है ये भी बढ़ेगी। तो बढ़ेगी तो इसका मतलब क्या बनाएगी, ये ये पेरिडर्म का निर्माण करेगी बाहर की तरफ। जब सेकेंडरी ग्रोथ होगी तो क्या बनाएगी, पेरिडर्म बनेगी। अब पेरिडर्म कौन बनाता है, तो पेरिडर्म बनाते हैं कोर्टेक्स का आउटर जो कोर्टेक्स वाला भाग होता है या तो वो बनाता है, जिसमें क्या हो जाता है, कॉर्क कैम्बियम बनता है, ठीक है। कॉर्क कैम्बियम क्या बनाता है, कॉर्क, कॉर्क का बनाएगा और इनर वो जो अनर वाला भाग होता है वो बनाएगा पेरिडर्म का। तो इस वजह से ये पेरिडर्म जो है वो किसकी बनी होती है, उस पर किसका जमा होता है, सुबेरिन का जमा होता है, ठीक है। सुबेरिन का जमा होने की वजह से अब ये बाहर की तरफ पेरिडर्म का निर्माण कर लेगी, ठीक है। तो अब जब सेकेंडरी ग्रोथ होगी तब, तब इसके अंदर क्या बनेगा, पेरिडर्म, जो कॉर्क कैम्बियम से या कॉर्क से बनता है। ऐसे ही रूट के अंदर भी जो है कॉर्क कैम्बियम जो है कॉर्क का निर्माण करता है जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है, ठीक है। तो इस तरह से इसके अंदर अपन ने देखा कि जो मुख्य मुख्य चीज़ें हैं वो क्या है। तो तीनों के अंदर आपके एपिडर्मिस कैसी होती है, कोर्टेक्स कैसा होता है और मेडुलर एरिया, जाइलम, फ्लोएम और इनकी क्या व्यवस्थाएं हैं और क्या क्या चीज़ें इसके अंदर स्पेशल प्रेजेंट होती है, वो सब चीज़ें अपन ने इसमें देखी। कॉमन चीज़ें भी अपन ने देखी। पित्त सबके अंदर प्रेजेंट होगा, जाइलम फ्लोएम होंगे, एक्सार्च, एंडार्च, पॉलीजाइलिक, manoxylic, सब चीज़ों को अपन ने इसके अंदर स्पष्ट रूप से समझा, ठीक है। अब अपन बात करेंगे पत्ती के बारे में। तो अब बात करेंगे अपन इनके लीव्स की बात करेंगे, cycas Pinus और इफिड्रा, इनके अंदर जो लीव्स होती है वो किस तरह की होती है। तो अपन याद रखना जो साइकस होता है उसकी जो लीव्स होती है उसको उसके दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो साइकस के जो लीव्स होगी उसके दो पार्ट्स होंगे, कौन से कौन से पार्ट्स होंगे उसके लीव्स के, यूँ समझ लो उसको दो भागों में बांटेंगे, तो बांटेंगे रेचिस और दूसरा होगा लीफलेट, ठीक है। तो रेचिस या रेकिस बोलेंगे इसको, ये दूसरा लीफलेट या पर्णक बोलते हैं, ठीक है। तो ये कौन कौन से भाग है तो देखेंगे, जैसे ये इस तरह से मान लो ये पत्ती है, ठीक है। तो ये भाग तो क्या हो गया इसका रेचिस, और ये हो गया इसका लीफलेट, ठीक है। तो ये दो चीज़ें इसके अंदर देखने को मिलती हैं। तो इनकी स्ट्रक्चर कैसी होती है तो वो अपन देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखेंगे जो रेचिस होता है, रेचिस का जब आप सेक्शन काटोगे तो आपको इस तरह से इस तरह का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर आप क्या देखेंगे कि ऊपर की तरफ जो है इस तरह की कोई स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी, जिसके अंदर ये देखिए ऊपर की तरफ जो है ये है आपके एपिडर्मिस, ठीक है दोस्तों। और इसके जस्ट नीचे इस तरह का एक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ठीक है। इसको आप इस तरह से दर्शा सकते हैं, ठीक है। ये जो भाग है ये है स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। और इनके बीच में जो है ये है कोलेनकाइमा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ये है आपके म्यूसिलेजिनस डक्ट, ठीक है। तो क्योंकि साइकस की बात करें, साइकस के अंदर लगभग उसके पूरे भाग के अंदर ही, मतलब आप उसकी तने की बात कर लो, जड़ की बात कर लो, या अपन यहाँ रेकिस की भी बात करें तो यहाँ सब में म्यूसिलेजिनस डक्ट प्रेजेंट होंगे। एक विशेषता है उसकी, एक पहचान है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अपन ने देखा कि भाई ये तो एपिडर्मिस हो गई और ये जो है आपके कोलेनकाइमा स्क्लेरेन्काइमा प्रेजेंट। अब देखो कोलेनकाइमा प्रेजेंट है, इस वजह से रेकिस अपन को किस तरह का दिखाई देगा, ग्रीन कलर का दिखाई देगा, क्योंकि कोलेनकाइमा में क्या होते हैं, क्लोरोफिल प्रेजेंट होते हैं। अब क्लोरोफिल प्रेजेंट होंगे, इसका मतलब क्या है, इसके अंदर आपके जो है ये कैसा दिखाई देगा आपको, ग्रीन कलर का दिखाई देगा, ठीक है। अब उसके अंदर बात करते हैं, इसके अंदर की बात करते हैं इसके अंदर, तो ये जो है ये पूरा अंदर वाला क्या हो गया, इसका ग्राउंड टिश्यू हो गया, जो अंदर वाला भाग है। अब इसके अंदर ग्राउंड टिश्यू के अंदर अपन देखेंगे जो है जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होंगे। तो जाइलम फ्लोएम जो है ऐसे ओमेगा के शेप के अंदर इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से मतलब उल्टा ओमेगा जो होता है उसके शेप में होते हैं, ठीक है। जो है इसके इस शेप में जो है जाइलम फ्लोएम वेस्कुलर बंडल इसके अंदर होते हैं। और इसमें दो तरह के जाइलम देखने को मिलते हैं, एक तो कौन सा होता है सेंट्रीपेटल और एक होता है सेंट्रीफ्यूगल। देखो नाम अलग अलग रख दिए तो इस वजह से इसको बोलते हैं डिप्लोजाइलिक। अब देखो सेंट्रीपेटल और सेंट्रीफ्यूगल डिप्लोजाइलिक जो है आपके इसमें लीफ लेट में भी होंगे और क्या कहते हैं मतलब डिप्लोजाइलिक स्थिति इसमें भी होगी और डिप्लोजाइलिक स्थिति जो है रेकिस के अंदर भी देखने को मिलेगी। तो सेंट्रीपेटल का मतलब क्या है, तो यहाँ पर अपन क्या देखेंगे कि जो प्रोटोजाइलम होता है, या यूँ कह सकते हो आप इसको एंड आर्च, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो गया एक जार्च बोल, एक, एक जार्च बोल सकते हो, ठीक है। तो यानी कि इसमें दोनों तरह के जाइलम देखने को मिलते हैं, सेंट्रीपेटल भी होता है और सेंट्रीफ्यूगल भी होता है। अब कैसे होता है सेंट्रीपेटल सेंट्रीफ्यूगल, तो आप क्या देखोगे कि भाई इसके अंदर जैसे इस तरह से मान लो जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट है, तो इसको अपन एक जाइलम फ्लोएम के भाग को क्या करते हैं, जूम कर लेते हैं अपन, इसको इस तरह से देखते हैं।
तो ये तो फ्लोएम है दोस्तों। अब यहाँ पे क्या होगा, कुछ इस तरह से, तो यहाँ पे जो है ये एक तो जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट है, जिसे सेंट्रीपेटल जाइलम बोल रहे हैं अपन, मतलब सेंट्रीपेटल मतलब अब यहाँ पे देखो केंद्र की तरफ है इसका नोक, प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ है, तो एंडार्च स्थिति भी है। और यहाँ पे कुछ जो है, कुछ जाइलम जो है बाहर की तरफ होता है, मगर यहाँ पे जो है वैसे तो ये इस मेटाजाइलम का बना होता है, ठीक है, ये मेटाजाइलम, ये तो प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम दोनों का होता है, जिसमें एंडार्च स्थिति बोल सकते हो, ठीक है, प्रोटोजाइलम अंदर मेटाजाइलम बाहर, तो इस वजह से। और यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादातर इसकी जो क्वांटिटी होती है उसमें क्या होता है, मेटाजाइलम होता है, ठीक है, या आप एग्जार्स भी बोल सकते हो, एग्जार्स स्थिति होती है, ठीक है। तो इस तरह से ये दो तरह के जाइलम जो इसके अंदर देखने को मिलते हैं, इसलिए इसको क्या कहते हैं आप डिप्लोजाइलिक स्थिति बोलेंगे। तो ये डिप्लोजाइलिक स्थिति लीफलेट के अंदर भी होती है और रेचिस के अंदर भी होती है। अब देखो ये जो अंदर, ये बीच वाला भाग है, यहाँ से जो है इसके लीफलेट जो है लगते हैं, तो लीफलेट जो लग देंगे तो उनकी अपन जब सेक्शन काटेंगे तो जैसे यहाँ से एक लीफलेट मान लो लगा हुआ है इस तरह से, ये इस तरह से ये ये मान लो ये रेचिस है, है ना, इसका जब सेक्शन काटा तो अब लीफलेट जो है ना ये इस तरह से होते हैं, ऐसे मान लो ये बीच में से एक लाइन सी गई हुई रहती है, ठीक है, जिसको मिड रिब बोल सकते हो आप, या आप ये भी बोल सकते हो कि भाई जाइलम इसमें से रेचिस में से जो है इसका वेस्कुलर सिस्टम का पोर्शन होता है, ठीक है। तो जब आप इसको सेक्शन काटोगे तो आप ये सेक्शन कहाँ से काटते हो, यहाँ से काटते हो, इसका सेक्शन यहाँ से कट जाता है, तो सेक्शन कटता है तो देखो ये बीच वाला पोर्शन आपको यहाँ बीच में दिखाई देगा, ठीक है, इसके अंदर भी इस तरह से दिखाई देगा, और ये इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से दिखाई देगा। तो ये बीच वाला जो पोर्शन है, ये बीच वाली लाइन ये है, इसको अपने यहाँ से सामने से देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपन देखेंगे तो इसमें देखो दो भाग जो है अपन ने देखे, तो ये जो है पाइनस के अंदर और जो इफिड्रा होता है उसके अंदर इस तरह की जो संरचनाएं नहीं देखने को मिलती हैं। ओनली फॉर cycas ऐसा प्लांट है जिसके अंदर जो रेचिस की स्ट्रक्चर और जो लीफलेट है इसमें दोनों थोड़ी अलग चीज़ें पाई जाती है, ठीक है। तो इसके अंदर जो सेंट्रीपेटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम फ्लोएम होते हैं, तो इसके अंदर भी इसी तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। बीच के अंदर एक जो मीजोफिल जो भाग होते हैं उसके अंदर जो है यहाँ पे आपके सेंट्रीफेग पेटल और सेंट्रीफ्यूगल जाइलम फ्लोएम देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे ऊपर की तरफ अपन देखेंगे, जब आपको ये ऊपर की तरफ देखो, इसके ऊपर जो यहाँ पे ये क्यूटिकल का लेयर है, क्यूटिकल की लेयर होती है, इसमें भी क्यूटिकल की लेयर होगी, उसके नीचे जो है एपिडर्मिस प्रेजेंट होगी, ठीक है, एपिडर्मिस होगी। उसके बाद में यहाँ पे जो है ऐसे लंबे लंबे सेल्स की बनी हुई, मतलब इस तरह से आप बोल सकते हो, इस तरह से पेलिसेड टिश्यू, ठीक है। इसमें क्या होंगे, ये इनको बोलते हैं पेलिसेड, पेलिसेड टिश्यू इसके अंदर प्रेजेंट होंगे। और नीचे जो है इसके अंदर जो है स्पॉन्जी पेरेन्काइमा यहाँ पे प्रेजेंट होंगे, ठीक है दोस्तों। एक साइड का मैं बना रहा हूँ, एक साइड का दिखाने के लिए। तो यहाँ पे क्या होंगे, ये स्पॉन्जी पेरेन्काइमा, स्पॉन्जी पेरेन्काइमा होंगे। और यहाँ पे देखो मैंने कट बनाया है, मतलब पूरी तरह से ये पूरी लाइन नहीं बनाई है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ बीच में क्या है, स्टोमेटा है, ठीक है दोस्तों। स्टोमेटा प्रेजेंट है, स्टोमेटा आप देखो नीचे है और धसे हुए रहते हैं, ठीक है, धसे हुए रहते हैं। ये किसका कैरेक्टर है, ये जीरोफाइटिक प्लांट का कैरेक्टर। तो तीनों के अंदर जो है धसे हुए स्टोमेटा पाए जाएंगे, cycas Pinus और इफिड्रा के अंदर। इफिड्रा के अंदर जो तना होता है उसके अंदर भी स्टोमेटा होंगे, जो कैसे होंगे, धसे होंगे, सनकिन स्टोमेटा होंगे, सनकिन, जिसकी वजह से वाटर का जो लॉस होता है वो क्या होगा, कम होगा। और यहाँ पे इस तरह के जो स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर, और हेप्लोचिलिक प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं, हेप्लोचिलिक। हेप्लोचिलिक का मतलब क्या होता है कि जो इसकी जो दोनों गार्ड सेल्स होती है, दोनों गार्ड सेल एक ही सेल से बनती है, और इसकी जो अदर सहायक सेल हो जिसे सब्सिडरी सेल्स बोलते हैं, वो दूसरी कोशिकाओं से बनती है, ठीक है। तो इसलिए इस, इस तरह का जो स्टोमेटा होता है उसको बोलते हैं हेप्लोसिलिक स्टोमेटा। तो तीनों के अंदर cycas Pinus और इफिड्रा, तीनों के अंदर जो भी स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं वो कैसे होंगे, हेप्लोसिलिक होंगे, यानी कि Gymnosperm का एक कैरेक्टर है हेप्लोसिलिक स्टोमेटा का पाया जाना, ठीक है। तो इस तरह से होंगे। अब यहाँ पे देखो ये छोटी सी यहाँ पे बीच बीच में हाइपोडर्मिस होगी, ठीक है, जो स्क्लेरेन्काइमेटस होगी। कैसी होगी, स्क्लेरेन्काइमेटस, स्क्लेरेन्काइमेटस होगी मतलब थोड़ी हार्ड होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये जो पहली टिश्यू है इसके अंदर क्या प्रेजेंट होंगे, हरित लवक प्रेजेंट होंगे, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होंगे, जिसकी वजह से ये फोटोसिंथेसिस कर पाएंगे, और ये स्पॉन्जी होंगे। और यहाँ पे क्या पाए जाएंगे, कुछ संचरण, ट्रांसफ़र, लेटरल ट्रांसफ़र के लिए क्या होंगे इसमें प्रेजेंट होंगे, क्योंकि जैसे जाइलम और फ्लोएम है, यहाँ पे जो भी यहाँ जैसे यहाँ क्लोरोप्लास्ट है तो क्लोरोप्लास्ट में क्या होगा, फोटोसिंथेसिस होगा, वो फूड बनेगा, तो यहाँ पे पहुँचाना है फ्लोएम तक। तो ये क्या करेंगे, यहाँ से जो ट्रांसफ़र करने वाले, जो ट्रांसफॉर्म करने वाले टिश्यू होते हैं, संचरण ऊतक बोलेंगे इसको, ये संचरण ऊतक क्या करेंगे, यहाँ पहुँचा देंगे, जिससे क्या होगा, ये प्लांट के पूरे भाग में पहुँचाएगा। और यहाँ से वाटर को पहुँचाना है तो वाटर को यहाँ पे संचरण ऊतक जो है दोनों तरफ पहुँचाएंगे। तो इस तरह से इसके अंदर ये प्रेजेंट होंगे। बीच बीच में जो है ये आपकी ये जो है म्यूसिलेज डक्ट इसके अंदर भी कहीं ना कहीं प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो इस तरह का ये लीफलेट का स्ट्रक्चर हो गया और ये रेकिस का स्ट्रक्चर हो गया। ये थोड़ी मैंने अलग से आपको दिखाया है क्योंकि ये जो साइक, cycas के अंदर क्या होंगे, ये एक विशेषता है, अलग चीज़ें इसके अंदर पाई जाती है, ठीक है। तो मेन मेन चीज़ें मैंने आपको बताई कि भाई इसके अंदर जो है सेंट्रीपेटल सेंट्रीफ्यूगल जो है दोनों के अंदर डिप्लोजाइलिक स्थिति देखने को मिलती है। हेप्लोसिलिक जो है स्टोमेटा होते हैं, ठीक है। और स्क्लेनकाइमेटस क्यूटिकल की लेयर इसके ऊपर कवर करे हुए रहती है और अंदर स्क्लेनकाइमेटस रहती है, ठीक है। और ओमेगा शेप के जो है इसके अंदर जाइलम फ्लोएम होते हैं। अब इसी तरह जो है अपन पाइनस की बात करेंगे। पाइनस के अंदर जो देखेंगे कि पाइनस जो है उसमें क्या देखते हैं जो पाइनस है, पाइनस के अंदर जैसे शॉर्ट जो ब्रांच होती है उससे क्या होती है कि ऐसे जैसे मान लो ये कोई ब्रांच है, इससे क्या होती है नीडल निकली हुई रहती है ऐसे, तो इनकी जो नीडल है वो कितनी निकली हुई है, ठीक है, कितनी पत्तियाँ निकली हुई है, उसके आधार पर इनके जो अनुप्रस्थ काट है उसमें उसकी जो स्थिति देखने को मिलती है। जैसे मान लो तीन नीडल मैंने बनाई है, किसी में दो ही निकली हुई रहती है इस तरह, तो उसकी आकृति भी अलग अलग हो जाएगी, अनुप्रस्थ काट में आपको इस तरह से दिखाई देगी, ठीक है। तो ये इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया मैंने। तो यहाँ पे अपन देखेंगे कि जो ये वाला भाग है तो यहाँ पे ये क्या है, एपिडर्मिस है, ठीक है दोस्तों, और ये क्या है, स्टोमेटा है, ये स्टोमा बोलेंगे। तो उसके बाद में ये जो है इसके अंदर एंडोडर्मिस है, ठीक है, और यहाँ पे जो है वेस्कुलर बंडल होते हैं, ठीक है। और वेस्कुलर बंडल जो है दो भी हो सकते हैं, ठीक है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं वेस्कुलर बंडल्स। तो इस तरह से इसके अंदर होती है। ये हाइपोडर्मिस वाला भाग है, ठीक है। तो इसके अंदर जो एपिडर्मिस है उस पर क्यूटिकल का आवरण होता है, ठीक है, और इसके अंदर बीच में ये असतत प्रकार की होती है क्योंकि इसके अंदर स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और एंडोडर्मिस होती है, उसके अंदर जाइलम फ्लोएम होते हैं। जाइलम फ्लोएम जो है नॉर्मल टाइप के होते हैं, एंड आर्च प्रकार के होंगे। कैसे होंगे इसके अंदर, एंड आर्च होंगे, और कैसे होंगे, क्लोज होंगे। क्लोज का मतलब क्या है कि इसके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ नहीं प्रेजेंट होगी इसके अंदर, ठीक है। तो डिप्लोजाइलिक भी होगा। तो इस तरह से ये जो बीच बीच में ये है, इसमें ये क्या होगी, किसी किसी में रेजिन डक्ट प्रेजेंट होगी, तो रेजिन डक्ट भी प्रेजेंट हो सकती है। तो इस तरह से ये बीच बीच में यहाँ पे एंडोडर्मिस जो सॉरी हाइपोडर्मिस है, इसके अंदर कोलेनकाइमा क्लोरेनकाइमा प्रेजेंट होती है, ठीक है। क्लोरेनकाइमा की वजह से ये क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसके अंदर जो है अगर तीन है तो तीनों की इस तरह से बटी हुई रहेगी, दो है तो आपको <clears throat> इस तरह से वर्ताकार दो के अंदर देखने को मिलेगी। तो ये जो है इसके अंदर होती है। जबकि अपन इफिड्रा की बात करें तो इफिड्रा को भी आप देखेंगे तो इफिड्रा की जो कोशिकाएँ हैं जो इस तरह से मान लो एक, क्योंकि इफिड्रा की जो लीव्स होती है वो एकदम सिंपल होती है, कोई उसके अंदर इस तरह से मान लो ये, तो ये इस तरह की स्थिति देखने को मिलती है। और इसमें जो है स्पॉन्जी और पेलिसेड टिश्यू जो है, दो तरह के टिश्यू होते हैं, वो बीच में क्या होंगे, जाइलम फ्लोएम जो है आपके इसके अंदर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये, तो ये इसके अंदर भी एपिडर्मिस है और ये है इसमें स्पॉन्जी टिश्यू और ये है पेलिसेड टिश्यू, ठीक है। और ये आपके अंदर की तरफ जो है इसमें मतलब जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होते हैं, जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा, ये ऊपर क्यूटिकल का आवरण होगा। तो अपन ने देखा कि जो जाइलम और फ्लोएम जो है इसके अंदर बीच के अंदर प्रेजेंट होते हैं, स्पॉन्जी टिश्यू, ये स्पॉन्जी टिश्यू होते हैं, ये पेलिसेड टिश्यू होते हैं, एपिडर्मिस होती है, इसके ऊपर क्यूटिकल का आवरण होता है। और ये क्या है, स्टोमेटा है। और इसके अंदर भी जो है क्या कहते हैं, ये ये तो बहुत कम होते हैं, या तो ग्रीन का बहुत कम होंगे या होंगे तो इसमें स्पॉन्ज जो पेलिसेड टिश्यू है इसके अंदर क्या होगा, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होगा, जिसकी वजह से क्या कर पाएंगे, फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। बाकी अधिकतर तो क्या होते हैं, ये स्केली होते हैं तो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते। तो सबसे सिंपल जो पत्ती पाई जाएगी वो किसकी है, एफिड्रा की है। और सबसे ज़्यादा मतलब वो आप देखोगे तो वो किसमें क्या है, साइकस की है, क्योंकि उसमें लीफलेट भी पढ़ते हैं अपन, एच के बारे में भी पढ़ते हैं, जबकि इसके अंदर जो है जैसे सिंपलिसिटी आएगी तो इसमें से अपन वहाँ से इधर की तरफ आती जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से अपन ने देखो cycas Pinus और इफिड्रा की एनाटॉमी की बात की, जिसके अंदर अपन ने जड़ की एनाटॉमी देखी, स्टेम की देखी और लीव्स की देखी, ठीक है। तो इस तरह से अपन ने cycas Pinus ephedra की पिछली क्लास में Morphology के बारे में बात की थी और इसके अंदर जो है एनाटॉमी की बात की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में जो है अपन इनके रिप्रोडक्टिव पार्ट्स जो होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। Thank you.